आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
ताजनगरी में पाइपलाइन लीकेज को लेकर बड़ी समस्या खड़ी हो गई है, जिसके चलते आए दिन अधिकारियों की लापरवाही का खामियाजा आम जनता को भुगतना पड़ता है। आपको बता दें कि जहां लोग एक एक बूंद पानी के लिए तरस रहे हैं, तो वहीं पाइपलाइन लीकेज के चलते हजारों लीटर पानी हर रोज बर्बाद हो रहा है।
ताजनगरी में पाइपलाइन लीकेज होने की वजह से लोग पानी के संकट से जूझ रहे हैं, लेकिन संबंधित अधिकारियों की लापरवाही आम जनता को भुगतनी पड़ती है। जहां आगरा की जनता एक एक बूंद के लिए तरस रही है, वहीं सेक्टर-7 आवास विकास में पाइपलाइन लीकेज के चलते हजारों लीटर पानी बर्बाद हो रहा है।
समस्या ये है भाई साहब, आज पाँच दिन हो गए हैं क्षेत्र में पानी की सप्लाई नहीं हो पा रही है। आ, पानी की पाइपलाइन टूटी हुई है, उसके लिए कभी इधर तो, तो खोदी जा रही है सड़क, कभी उधर खोदी जा रही है, देखा जा रहा है प्रॉपर तरीके से काम नहीं हो रहा है और सभी लोग परेशान हैं पानी की वजह से।
क्षेत्रीय लोगों का कहना है कि पिछले पाँच दिनों से घर में पानी नहीं आ रहा। संबंधित अधिकारी व क्षेत्रीय पार्षदों को शिकायत करने के बावजूद भी कोई सुनवाई नहीं हो रही। लोगों का कहना है कि पाँच दिनों से पाइपलाइन लीकेज के चलते पानी की समस्या लगातार बनी हुई है। ऐसे में जलकल विभाग की तरफ से क्षेत्रीय लोगों के लिए पानी का टैंकर भी मुहैया कराया नहीं गया, जिससे क्षेत्रीय लोगों को कुछ राहत मिल सके।
जी, अधिकारियों को जल संस्थान के महाप्रबंधक जी हैं, उनको व्हाट्सअप किया गया तो उनको फ़ोन किया, उन्होंने फ़ोन उठाया नहीं। व्हाट्सअप पे उनको लगातार मैंने फ़ोटो भी खींच के भी भेजे और उनको सूचना भी दी, मगर कोई सुनवाई नहीं हो रही यहाँ पर। जबकि जल संस्थान के जेई साहब को खुद आना चाहिए था, वो कोई भी नहीं आए हैं। जल संस्थान के दो कर्मचारी हैं, वो आए हैं बेचारे, वो कल रात को भी लगे रहे हैं, मगर लाइन में फॉल्ट इतना ज़्यादा है कि वो उनसे संभल नहीं रहा है।
ऐसे में जलकल विभाग के अधिकारियों की लापरवाही से लोगों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। पाइपलाइन लीकेज के चलते पिछले पाँच दिनों से क्षेत्र में पानी की सप्लाई ठप पड़ी हुई है। ऐसे में पानी को लेकर जलकल विभाग की तरफ से कोई सुविधा मुहैया नहीं कराई जा रही है। पिछले पाँच दिनों से पाइपलाइन लीकेज की समस्या बरकरार है, जिसके चलते क्षेत्र में हजारों लोग पानी की बूंद बूंद के लिए तरस रहे हैं।
समस्या ये सब पाइपलाइन पूरी की पूरी तोड़ के रख दी है यहाँ बिजली वालों ने। हम्म, उन्होंने वो डाला है, बर्मा से नीचे छेद किए सारे, सब पूरी यहाँ से लेकर वहाँ तक की पूरी पाइपलाइन बिगाड़ दी है।
कितने दिनों से पानी नहीं आया?
पाँच दिन है, पाँच दिन से पानी नहीं मिल रहा है, पाँच दिन से।
किस तरह से मैनेज कर रहे हैं आप?
मैनेज क्या कर रहे हैं, कहीं इधर उधर से लेते हैं और क्या। कंस्ट्रक्शन काम चल रहा है उसके लिए दिक्कत है, कोई सामान हम ला रहे हैं वो नहीं ला पा रहे हैं, सब रोड बंद पड़ा है, आप देख रहे हैं यहाँ पे चारों तरफ से।
आपने किसी अधिकारी को इसकी सूचना दी?
सूचना मैंने तो नहीं दी, लेकिन इन्हीं लोगों से कहा, ये कह रहे ऑर्डर है, ये है वो है, सब यही कहते हैं।
वहीं पेयजल पाइपलाइन की समस्या महीनों से चली आ रही है। इस मामले में जल संस्थान के जिम्मेदार अधिकारी और कर्मचारी आंखें मूंदे हुए हैं। ऐसे में अधिकारियों की लापरवाही का खामियाजा शहर की जनता को भुगतना पड़ रहा है और ऐसे में संबंधित अधिकारियों की पाइपलाइन लीकेज को लेकर नींद खुलने का नाम नहीं ले रही है। सी न्यूज के लिए गोपाल शर्मा की रिपोर्ट।